Hello friend, good morning to all of you, welcome in mechanical group. तो चलिए आज का जो RECRUITMENT है वो NTPC के साइड से है, जो सितंबर का सबसे अच्छा RECRUITMENT है अगर माना जाए तो। तो, तो चलिए देखते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं। इसका जो भी selection process वगैरह है वो सारे कुछ हम इस VEDIO में डिस्कस करेंगे, तो VEDIO में आप लोग लास्ट तक बने रहें। तो ये जो RECRUITMENT निकल के आया है वो NTPC RECRUITMENT 2023, अ, मतलब, अ, NTPC के साइड से है, ठीक है। तो अगर जो कैंडिडेट DIPLOMA, अ, कर लिए हैं या फिर मतलब जो पोस्ट है वो DIPLOMA ट्रेनी का और आर्टिजन ट्रेनी पोस्ट का है। सैलरी लगभग आपको 24,000 से 25,000 के आसपास में आपको स्टार्टिंग सैलरी देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बता चुका है कि ये जो RECRUITMENT है वो NTPC के साइड से है और जो पोस्ट है वो DIPLOMA ट्रेनी और आ-, आर्टिजन ट्रेनी पोस्ट के लिए है, ठीक है। नोटिफिकेशन जो इसका आया है वो 23/8/2023 को आया है और ये जो लास्ट एप्लीकेशन अप्लाई करने का जो डेट है वो 15/9/2023 तक है, ठीक है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन हम लोग डिस्कस करते हैं। तो चलिए यहाँ पे जो है मतलब जो नेम ऑफ द पोस्ट है, जैसे कि मैंने, मैंने बता चुका है, जो नेम ऑफ द पोस्ट है वो DIPLOMA ट्रेनी का है और आर्टिजन ट्रेनी का है, ठीक है। पोस्ट जो है वो ये जो मतलब नोटिफिकेशन आया है वो 22/8/2023 को आया है। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी का अगर बात करेंगे तो 50 वैकेंसी होने वाला है, ठीक है। और जो अगर इसको अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप इंडिया से हैं, कहीं से भी है, इंडिया का कोई भी स्टेट से है तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो important dates for the NTPC RECRUITMENT 2023 DIPLOMA trainee and artisan trainee post. तो स्टार्ट डेट ऑफ ऑनलाइन करने का है वो 23/8/2023 से ही था और जो लास्ट डेट है अप्लाई करने का वो 15/9/2023 तक है, ठीक है ना। तो 15/9/2023 तक आप इसको अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। पोस्ट का बात करेंगे तो DIPLOMA ट्रेनी का जो है वो 18 पोस्ट है और आर्टिजन ट्रेनी का जो है वो 32 पोस्ट है। टोटल मिला के 50 पोस्ट है, 50 वैकेंसीज है, ठीक है ना। तो आपको DIPLOMA ट्रेनिंग के लिए जो मंथली इनकम जो दिया जाएगा वो आपको 24,000 रहेगा और आर्टिजन ट्रेनिंग के लिए 21,500 है, जैसे कि आप देख सकते हो। age limit भी दोनों का लगभग 38 ईयर्स है, ठीक है। मैक्सिमम अगर आपका एज 38 ईयर्स हो रहा है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। सिलेक्शन अगर क्वालिफिकेशन का बात करेंगे तो आपके पास डिप-, DIPLOMA होना चाहिए, DIPLOMA in mechanical engineering, electrical, civil, किसी भी फील्ड में जो है वो आपको पास DIPLOMA या ITI चाहिए, ठीक है ना। अगर DIPLOMA और ITI अगर आपके पास है तो आप इस फो-, इस, अ, फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। selection process जो है वो दो स्टेज पे है। पहला आपका ऑनलाइन एप्टीट्यूड टेस्ट होगा और, अ, ये टेस्ट होने के अगर आपने क्वालिफाई किया तो फिर आपका एक टेक्निकल राउंड होगा। दोनों टेस्ट को आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है।
अगर एप्लीकेशन फ़ी का बात करें, अगर इसका एप्लीकेशन DIPLOMA ट्रेनिंग के लिए, ये सिर्फ DIPLOMA ट्रेनिंग के लिए जो है वो दो टेस्ट है, एक एप्टीट्यूड टेस्ट और दूसरा टेक्निकल टेस्ट। वही अगर ITI ट्रेनिंग के लिए बात करेंगे हम तो सिर्फ यहाँ पे एक ऑनलाइन टेस्ट होने वाला है इसका, ठीक है। इसको स्टोर कीपर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ी का बात करेंगे तो जो जनरल कैटेगरी से हैं, ई डब्ल्यू एस है या फिर ओ बी सी से हैं, उनको थ्री हंड्रेड रुपीज़ देना होगा और S T, S C, P W D, X, X S M के लिए कोई एप्लीकेशन फ़ी जो है वो देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। ये रिक्वायरमेंट भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आप DIPLOMA कर रखे हैं, ITI अगर आपने कर रखा है तो इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई करें। और अगर वीडियो अच्छा लगा, नोटिफिकेशन अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, वीडियो को सब्सक्राइब करें, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। इस प्रकार के नोटिफिकेशन जो है वो मैं आपको अपडेट करते रहूँगा। Thank you.